हेलो मैं टेज स्टूडेंट मैं सेल्फ आलोग वेलकम टू माय चैनल स्टूडेंट आज हम डिसकस करने जा रहे हैं वन अफ प्रियोडिक प्रॉपर्टी इस नोन एस एलेक्ट्रॉन गेन एन्थेल्पी या इसको हम एलेक्ट्रॉन एफिनिटी से भी जानते हैं या कहते हैं ह्ट्रीक है राइट और इसका जो सीमबल होता है अगर आब देखें यहां पर डेल्टा हुआ ऑज यह सम्बल है किसका है लेक्ट्रॉन गेन एतल्लपी का डेल्टा मीञा होता है स्टूडेंट एच का सीमबल है download फ्रियों तर्मोडीनिक्स EG का means electron gain या इसका एक और नाम है student एक और नाम से मिसको properties को जानते हैं जिसको बोलते है electron affinity EA या A capital और small e इसका symbol है clear है तो आई इसको start करते हैं और discuss करते है what is electron gain enthalpy और electron affinity तो बत्रुक क्या होता है जब कभी कोई atom कोई एक electron gain करता है और atom जब एक electron gain करेगा तो किसमे convert हो जाएगा cateaion में की anion में किसमें हो जाएगा anion में तो जब कोभी एक neutral atom एक electron gain करता है और convert हो जाता है किसमे negative ion में तो कुछ energy क्या होती है release होती है उस जो release हो रही हो उस energy को हम क्या कहते है electron gain enthalpy क्या कहते हैं electron gain enthalpy but important बात यहां पर जो atom होना चाहिए isolated gaseous atom होना चाहिए isolated gaseous atom का means एक तो atom isolated होना चाहिए बिल्कुल separate होना चाहिए single atom की बात कर रहे हैं ठेके न और gaseous atom होना चाहिए correct right so definition में भी यही लिखा हुआ अगर आप read कर सकते हैं तो amount of energy released when electron is added to an isolated gaseous atom to form a negative ion is called as electron gain enthalpy clear है तो आप देख सकते हैं अगर यहां पर मैंने लिखा भी है एक atom है उसने अगर एक electron gain किया तो चार्ज क्या हो जाएगा ए माइनस में convert हो जाएगा तो यहां पर जो energy release होगी इसको आप क्या energy को यह roz होगी उसको किसे करते की से क्यों को का रहा है क्या बोलते हैं इसको हम राहा हम आज करते हैं delta x kum में क्या बोलते हैं देटा एज के टम्स में that is changing एंथेलपी डेल्ट है चीज़ होता है एज का में एंथेलपी तो जो भी एट किसी केमिकल रियक्षण के टाइम पे डीलीज होती है यह एब जो एड्द होती है और atom convert हो रहा है किसमे नेगेटिव आयन में तो यहाँ पे जो डेल्टा हो एच होगा that is change in enthalpy होगा उसको हम क्या बोलेंगे electron gain enthalpy क्या कहेंगे electron gain enthalpy और सिंबल यहाँ पे हो जाएगा अब enthalpy वाला डेल्टा eg और क्या हो जाएगा h हो जाएगा correct अब मैंने आपको पहले बताया था प्रीविएस वीडियो में भी ठेक है न कि जब कभी भी energy किसी reaction के time पे chemical reaction में जब कभी भी energy release होती है तो ऐसे process को कहते है exothermic process क्या कहते है exothermic process और जब कभी भी energy absorbed होती है during any chemical change या chemical process या chemical reaction तो मुस्स pro進出 को क्या कहते है endothermic या endothermic process कहते है तो यहाँ पे मुझे बता सकते हैं बच्चों की यह क्या होगा exothermic process or exothermic reaction कि he is endothermic reaction तो हम क्या कहेंगे यहाँ पर क्योंकि energy क्यों हो रही है तो इंदोनरल ही क्या होता है यह एक exothermic process होता है बट कोई जुरूरी नहीं बच्चों यहां पर राइट यह important बात है हमेशा ऐसे नहीं होगा कुछ element ऐसे होते हैं जिसमें जब electron हम एड करते हैं तो कुछ energy हमें supply करनी पड़ती है कुछ energy यह heat हमें क्या करनी पड़ती है देनी पड़ती है तभी वो atom electron को accept क यह यहां पर कि depending upon element to element जो डेल्टा एजी एच है एलेक्ट्रॉन के इंटल्पी केन बी नेगेटिव मतलब वो एक exothermik भी हो सकता है और endothermik भी हो सकता है तो मैंने यहां पर यहीं लिखा हुआ है depending upon element the process can be exothermik और endothermik डेल्टा एजी एच can be positive और can be negative और जनरली क्या होता है most of the cases में it is an exothermik process for few examples for few elements it is positive right that is endothermik तो generally it is an exothermik process that is delta eg क्या होता है negative होता है टेकर अगर exothermik होगा बच्चो तो energy release होती है तो delta h का that is changing enthalpy का और yields का मतलब क्या होगा कुछ निकल गया तो जब कुछ निकल जाएगा इसका मतलब क्या हो जाएगा हम minus में रहेंगे की plus में रहेंगे अगर let's suppose अभाए पास कुछ amount of money है उससे amount of कुछ money से हमारे यो हमारे पास कुछ पैसा है उसने में purchase कर लिया तो हमरे pocket से कुछ पैसा निकल गया तो हम उस case में क्या रहेंगे plus की minus तो आप यह से answer क्या रहेगा minus तो कुछ भी अगर energy release होती है तो sign क्या होता है negative अगर वही कोई amount of money हमें कोई दे देता है तो हम किस में हो जाएंगे plus में हो जाएंगे तो कभी भी अगर heat absorb होती है तो डेल्टाइच एंथल्पी का sign क्या होता है positive होता है that is endothermik हो जाएगा तो endothermik के time पे डेल्टाइच का sign क्या होता है positive और exothermik में डेल्टाइच का sign क्या रहेगा negative जब energy क्या होती है release होती है correct है तो यहां पर वही mention किया हुआ है अब दूसरा question यह आता है student यहां पर जो important point है कि हम property एक ही है ठीक है property क्या कहती है कि जब कभी भी कोई electron add होता है isolated gaseous atom में या कोई isolated gaseous atom electron को accept करता है तो कुछ energy release होती है उसको हम क्या करें electron gain enthalpy या electron affinity अब ऐसे कैसे हो सकता है कि एक ही property को हम दो नाम से क्यों कह रहे हैं अब ही तो हमने क्या बोला it can be said as an electron gain enthalpy as well as electron affinity ऐसा क्यों है तो इसके पीज़े definitely कुछ reason होगा क्यों हम एक ही property जो है definition same है बट इसको हम दो नाम से represent कर रहे हैं एक electron gain enthalpy और एक electron affinity तो आई इसको discuss करते है पहले समझते है electron affinity क्या होती है right affinity आप समझी समझने बच्चों affection या love तो किसी भी isolated gaseous atom का affection या love towards क्या electron उसको क्या कहेंगे electron affinity ठीक है न मतलब कोई atom का love towards क्या या affection towards नहीं electron is called as क्या electron affinity मतलब अगर क्या होगा affinity जादा होगा तो element क्या करेगा वो element का जो atom होगा isolated gaseous atom होगा वो electron easily accept कर लेगा तो जितना ज्यादा affection होगा electron का उस atom का towards the electron उतना ही क्या हो जाएगा उतना easily क्या करेगा electron को क्या करेगा accept करेगा तो more is the affection more easily it will like it will accept an electron ठीक है तो यहाँ पी यह लिखा हुआ है electron affinity it is an affection or love of an element for an electron element के time आप atom भी लिख सकते हैं आपके ठीक है how easily an element wants to accept an electron ठीक है न कितना easily कोई element या atom electron को accept करता है that is electron affinity अब आप समझ सकते हैं कि अगर मैं आप से पूछूँ यहाँ पे question कि affection अगर जादा होगा तो electron affinity क्या होगी कम की जादा तो answer क्या होगा higher is the electron affinity more easily it will accept an electron उतनी जल्दी electron को accept करेगा तो आपको समझ में आया होगा electron gain enthalpy क्या होता है अब इसकी जुरूरत क्यों पड़ी अब question जो मैंने question पूछा था कि एक ही property है बट हम इसको दू नाम से कह रहे हैं ऐसा क्यों है आईए इसको discuss करते हैं तो यहाँ पर वही topic है relation between electron affinity or electron gain enthalpy अब देखिए बच्चों क्या है affection जो है या love है यह quantitative है कि qualitative है इतना बस बता दीजी क्या है यह qualitative property कि quantitative property है तो answer क्या होगा love यह affection को आप नाप नहीं सकते हैं measure नहीं कर सकते है किसी तराजू पर किसी weighing machine पर या किसी vessel में liter इतना kg उसको आप measure नहीं कर सकते है you cannot quantify it तो जो affinity है affinity को quantify नहीं कर सकते है किसी element का जादा या कम कितना जादा कितना कम we don't know right तो electron affinity को quantify करने के लिए कोई value देने के लिए quantify कम की जादा तो हमें कोई certain value numerical value assign करनी पड़ेगी कि उसका जादा है कि उसका कम है let's say chlorine के electron affinity जादा है sulfur से तो कितनी जादा है तो उसके लिए we have to assign some certain value तो वो जो value है बच्चों वो है electron gain enthalpy तो electron gain enthalpy क्या करता है electron affinity को quantify करता है क्या करता है quantify करता है तो quantification of electron affinity is done by electron gain enthalpy जब हम उसकी value assign कुछ कर देते हैं तब हम बता पाएंगे यह इतना जादा है इसका affection इतना जादा है इतना कम है let's suppose chlorine का electron affinity या हमने value दे दी कितनी 20 और sulfur की कितनी 10 है तो हम ऐसे कहेंगे कि जो chlorine की affinity towards the electron है वो double है as compared to क्या sulfur so now we have quantified right तो I hope आपको समझ में आओगा कि electron affinity electron gain enthalpy में क्या है difference क्या है या relation क्या है तो यहाँ पर important बात यह है बच्चों electron affinity है और जो electron gain enthalpy दोनों का जो magnitude होगा वो क्या होगा same होता है क्या होता है same होता है ठीक है ना सिरफ फरक क्या होता है उनके sign में फरक होता है affinity मतलब क्या positive हाना हमारा negative का मतलब क्या hate होता है affection या love का मतलब positive तो अगर electron gain enthalpy होगा तो electron affinity का जो sign होगा वो क्या होगा positive होगा क्योंकि वहाँ पर energy release हो रही है तो sign क्या लगा रहे है negative बट अगर electron वो accept कर रहा है ठीक है तो affinity towards electron है उस item की तो इसका sign क्या हो जाएगा positive हो जाएगा तो दोनों का magnitude of electron affinity and electron gain enthalpy same only the differences of sign अगर delta EGH का sign negative है तो electron affinity का positive होगा और अगर electron gain enthalpy का sign क्या है positive है तो electron affinity का sign क्या होगा negative होगा तो आपको बच्चों को answer मिला होगा आपको कि electron affinity और electron gain enthalpy में क्या relation होता है मैं फिर से repeat कर रहा हूँ अगर हमें quantify करना है electron affinity को measure करना है value कुछ assign करनी है तो that value is assigned with help of electron gain enthalpy correct तो यहां पर वही mentioned है electron affinity of an element sorry affinity of an element to accept electron is decided by certain numerical value जो मैंने क्या करता है electron को accept करता है करेक्ट है और जिसको हमने क्या बोला था electron gain enthalpy तो यहां पर वही mentioned है and that the value of amount of energy released when electron is added to an atom that is electron gain enthalpy और यहां पर देखें मैंने लिखावा भी है last में quantification of electron affinity is done by uważ electron gain and the right तो अगर electron gain enthalpy की value जादा होगि तो electron affinity भी जादा होगा magnitude ज्यादा magnitude दोनों का क्या था toi Sin था तो वह भी ज्यादा होगा electron gain enthalpy कम होगी एफटे ब्यंटी क्या होगी कम होगी करेक्ट है मतलब जितनी जादा energy release होगी एलक्ट्रोन एफिनिटी उतनी ज़्यादा हो करेक्ट है ना राइट तो हाई यह दा वैली ओफ क्या एलक्ट्रोन गिन एंथल्पी यह मॉड लगा रहा है मैंने अगर आप देखें यहां पर मॉड लगा रहा है मॉड का मीन्स मैगनिट्वड हुआरम अब्यस किको संव मॉर मॉर इस दा इफिनिटी ओर टेंटेंचे तो अब यूसली क्या होता है देखो बचों हाना तीक है न हब ढ Mississippi जो यह न है यहां पर important पॉइंट बता recognize यहां यहां ए Sun एक आप एक्षान कम होसकता है जादा होसकता है negative है नहीं हो हो सकता है यहां पर ऐसा नहीं है कि हम उसको हेट कर रहे है नहीं है ठीक है तो कहने का यह मतलब है जैसे अगर हम let's suppose खाना खाते है तो आज खाना अच्छा बना है है तो हमारा affection towards खाना जो रहेगा ठीक है वह अच्छा रहेगा पनीर खाना पसंद तो पनीर घर में बना हुआ है तो उस दिन आप एक से रोटी जो आप डू रोटी काते था अप एक दिन ऐस दिन होता है और आपका मन नहीं और हम जबर्दस्ति आपको ठूस रहे नहीं ऐसा जनली प्रैक्टिकल नहीं होता कि आपका पसंद नहीं है आप आपसे जबरदस्ति कोई आपके मुह में डाल रहा है नहीं है संयोग चो मेरे कहने का यहीं मतलब है यहां पर कि जो एलेक्टरों के इंथेल्पी होता है ठीक है वह यू जब फॉजिटीत होता है है average करें हम सबस्ट करने हम इनरजी दे रहे हैं हम एनरजी दे रहे हैं क्या сто that atom क्या करें करें electron को accept कर ले मतला वाम यहां पर theater कर रहे हम पुश्च करने हम क्या कोई atom है यह यह यहन कर रहे तो अब हम क्या कर रहे हैं यहां पे कुछ energy दे रहे हैं निस upd papmicry कि यह क्या करें accept कर ले तो यहां हम जबरदस्ती कर रहे हैं इसका ना एनरजी दे रहे हैं तो डेल्टा हीजी का साइन क्या होगा positive अब electron affinity में जबरदस्ती कोई जैसे चीज होती नहीं है affection है या नहीं है तो नहीं है तो zero value होगी अगर है तो value क्या होगी positive होगी तो बहुत सिंपल है अगर क्या है वह accept कर रहा है electron easily affection है तो positive अगर नहीं है तो value क्या होगी जीरो बट जो electron gain enthalpy हो सकता है वह जबरदस्ती भी उसका है कि हम क्या करें energy दे रहे हैं तो यहां पे को certain value आई होगी तो अगर electron gain enthalpy का sign positive we are providing some energy to an electron so that atom can accept an electron तो यहां पे हम forcefully कर रहें बट अगर हम forcefully कर रहें तो मैंने valuable affection है या नहीं है तो यहां पे affection बिलकुल नहीं है तो इस case में जब electron affinity के value होगी वह क्या कहेंगे आप zero assign करेंगे क्या करेंगे जीरो या फिर बहुत किसी कभी कभार हम इसी value को क्या होगा अगर यह positive होगा तो electron affinity का हो जाएगा negative हो जाएगा तो ऐसे बहुत सारे atom है जैसे noble gases होगी मैं अगर आप से कहूं तो noble gases का stable configuration होता है helium neon तो वह electron accept नहीं करेगा उसकी affinity नहीं electron accept करने की ना देखो आपने कभी वह bonding पार्ट नहीं लेता helium या neon वह bonding पार्ट नहीं लेता उनके compound नहीं होते because they have no tendency to accept an electron या देते भी नहीं है वह electron तो उन पे electron affinity को वहाँ पर क्या कहेंगे कि helium की कोई भी electron affinity नहीं थी एलेक्ट्रों अफिनिटी क्या था जीरो था या जीरो के जगे पर हम कभी कभार ऐसे भी कह सकते हैं क्योंकि value क्या हो जाएगी negative हो जाएगी but electron affinity के negative का मतलब यही है कि वह easily electron या उसका affection towards electron नहीं है मैं फिर से बोल रहा हूं अगर electronic electronic affinity का नेगेटिव गीवन है तो उसका मतलब यही है कि it does not have any affection towards an electron that is why उसकी value को हम electron affinity को 0 भी कह सकते हैं तो यहाँ पर वही mentioned है यूजली इफ डेल्टा एच इजी पॉजिटिव धन्वी से यह जीरो और वी कें से negative करेक्ट है ना बच्छों ठेक है यहाँ पर फॉर्मुला मैंने की मैंने यहाँ पर दिया वाई ncrt में गीवन है आपको राइट कि अगर हमें क्या है electron gain enthalpy निकालना है और electron affinity पता है किसी एक particular temperature में तो यू कन यूज इस फॉर्मूला डेल्टा एच इजी इक्वल to electron affinity माइनस फाइब बै टू आरटी करेक्ट है ना राइट तो अगर आप देखें यहाँ पर ध्यान से बच्छों ठेक है यह क्या है डेल्टा चीजी और electron affinity तो इन दोनों में difference क्या है सिरफ इस फेक्टर का difference माइनस फाइब बाय टू आरटी तो अगर माइनस फाइब बाय टू आरटी की वैल्यू अगर आप calculate करेंगे टू नाइंटी एट केल्विन पर राइट टेमपरेचर कितना रखना है केल्विन में 298 केल्विन टाइट और आर की वैल्यू की पॉइंट जीरो एट कितनी हो जाएगी तो जब आप calculate करेंगे तो यह value क्या रहेगी बहुत ही चोटी वैल्यू आती है किसी लिए हम कह देते हैं almost क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा ठीक है कि क्या होगा एलेक्ट्रों गेन इंथल्पी इकल टू एलेक्ट्रों एफिनिटी हो जाएगा अल्मोस सेम का मतलब यह वैल्यू आप calculate करेंगे 5 by 2RT जो value आएगी बच्चो यह आती है 2.47 किलो जूल कितनी आती है 2.47 किलो जूल आर गैस कॉंस्टें होता है इसकी value 8.314 बट यह जूल में होती है तो आप जो किलो जूल में करेंगे 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा तो जो value आएगी 2.47 आएगी ठीक है तो डेल्टा है एनथल्पी जो यह पर मंतीन थेल्पिए जहां प सिर्क एक यहां पर है यहां पर अपर जो आफ लिक लिंखेंगा आइओ बच्चो आपको अभी तक समझ में आया होगा ठीक है आई आगे प्रोफीट करते हैं ठीक है नेक्स्ट बच्चो सक्सेसिव एलेक्ट्रॉन गैन एंथल्पी सक्सेसिव का मतलब क्या है किसी एटम ने जब एक एलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया तो उसको क्या है प्रस्ट ईलेक्ट्राइस एलेक्ट्रॉन चल्पि तो उसको सिंबल ओगा डेल्टा इजी हगा यां फस्टॉट्र मियेट रहां वthem जब डुसरा एलेक्ट्रॉन देंगे थिक्च करेंग तो उसको बोले सक्सेसिव एलेक्ट्रोन गैन एंथल्पी खिया तो क्या बनाः diff यहां पर डेल्टा हेज़ी है वह कितना है इसका ऑक्सिजन का माइनस 141 किलो जूल पर मोल तो अगर हम यह एक्ट्रों इफिनिटी की बात करेंगे तो यह नेगेटीव है तो यह वैली क्या हो जाएगी पॉसिटीव हो जाएगी राइक टाइलेक्ट्रों इफिनिटी कितनी हो करेंगे तो ओ माइनस हो जाएगा क्योंकि एक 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 एक्ट्रों ने पहले से एक्षेप्ट कर चुका है अब एक और एक और एक्ट्रों देंगे हैं तो बनेगा ओटू- अब ध्यान से देखिए यहां पर राइट-1 है यहां पर मैं दूबरा लिग देता हूं अब इसमें आयन है औक्सिजन का जो नेगेटिव आयन है वह अब यह एलेक्ट्रॉन को एकसेप्ट नहीं कर रहा होगा तो इन में रिपल्स हो जाएगा एक्ट्रेक्शन नहीं होगा तो इसलिए क्या होगा अब हमें क्या करना पड़ेगा कुछ एनर्जी इसमें देनी पड़ेगी और उ जो पॉजटीव हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है राइट एलेक्ट्रॉन गेन एंथल्पी की बात करना पॉजटीव हो सकती है नेगेटिव भी हो सकती है बट जो सेकंड एलेक्ट्रॉन गेन एंथल्पी होगी या और बियांड हो जो होगी वो सभी क्या होती है एं एक्सेप्टिंग एन एलेक्ट्रॉन करेक्ट बच्चों यहां पर आप देख सकते हैं ज़िए सेकेंड एलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया तो एलेक्ट्रॉन के एंथल्पी क्या है प्लस 740 किलो जूल पर मॉल तो अगर यह सवेश 740 बच्चों इसको सही कर लीजेगा कितना ह सुरी 780 यह यह तो यहां भी 780 कर लीजेगा मैंगिट्व फॉट्ट वी सेम यहां मैंने 740 लिखावा है मेकट 780 कितना कर लिजेगा 780 कर लिजेगा बट मैंगिट्व तो सेम है साइन अपोजिट रहेगा तो यहां पर अगर प्लस है तो इसमें क्या रहेगा नेगिटिव रहेगा करेक्ट तो यहां पर मैंने यही नोट भी लिखा जो मैंने अभी वरता है था सिंस एनर्जी इस टूब सप्लाइट फॉर एडिशन ऑफ सेकेंड एलेक्ट्रॉन दस सक्सेसिव एलेक्ट्रॉन गेन एंथल्पी इस ऑल्वेस पॉजिटिव बच्चों याद रखना है क्लियर है बच्चों राइट आई यह स्टूडेंट कुछ प्रॉब्लम डिसक्रस करते हैं फर्स्ट प्रॉब्लम है यह वन यह टू अफ सल्फर इस प्लस 200 और माइनस 590 किलो जूल पर मोल लिख सकते हैं यहां पे किलो जूल पर मोल एट कैल्कुलेट एलेक्ट्रॉन गे घरिफ स्माइनस तू ऐसको कैसे करते हैं प्रॉब्लम को यह मैं थरीका आपको बता रहा हूं रहिँ वर्त यह कैसे आता है सटौर्च करेंगे अगे аются chapter पढ़ेंगे थर्मो केमिस्ट्रि क्या करेंगे कि आन्थेलपी से प्रीलेटर प्रोडम को कैसे डूंष करते कने में को सुलकरने क्या है और टो इन बीट्विपोर कम्पलेटिंग फर्मोकेमिस्ट्रί । तो किसे अपरोच करना इस problem को इसको देखते हैं तो क्या है मैं आपको तरीका बता रहा है इसको कैसे solve करेंगे को क्या है है s plus two electron है तो हमें पता है यह s plus two electron हमें तम मिलेगा जब पहला एक electron एड़ होगा तो यह क्या होगा एस माइनस वन इसको हम फस्ट एलेक्ट्रॉन गेन एंथल्पी बोल दे तो इसको बोल दे जो एनरजी रिलीज होगी इसको डेल्टा है एस तो बोल दे जो एक्ट्रोन गेन एंथल्पी सेकिंड अब इन दोनों रियक्शन को अगर हम एड़ करते हैं तो जैसे मैट्स में होता है बच्चो एक्विशन इक्वल टू के राइट साइड और लेफ्ट साइड इसको कैंसल करते हैं ऐसी यहां भी कैंसल कर देंगे रा और आवाववाख एस निए चर्ण गानेंथल्पी इसका डप्राइच ही क्या होगा बचो बच्चो जगर आपने जो रीक सन्यर्ड करिये तो similar way में अगर reaction होती है तो enthalpy भी add होती है اگactor reaction को minus करते है तो delta h होता है तो यहाँपे क्या हमने reaction add करी है तो जो net delta h आएगा वो क्या हो जाएगा delta h का sum हो जाएगा इस delta h one plus delta h two है वो electron gain enthalpy first है और electron gain enthalpy क्या है second है आफ यहां पर data क्या given देखिए data given है electron affinity का ना कि electron gain enthalpy का वो गया plus 200 और minus 590 तो इसका अगर मैं electron gain enthalpy लिखूंगा तो क्या हो जाएगा minus 200 और इसका जो लिखेंगे second electron gain enthalpy that is delta h2 वो कितना हो जाएगा plus 590 तो इन दोनों को add कर देंगे तो हमें delta h जो इजी है जो final हो मिल जाएगा यहां पर यहां पर मैंने यह किया हुआ है कि फस्ट रियक्शन है तो delta h का sign यहां प्लस था तो यहां क्या हो जाएगा बच्चो माइनस इस सेकंडरी एक्शन है तो यहां इसका क्या गिवन था माइनस नाइन 590 तो यहां प्लस 590 यह सम हो गया दुनों को add कर दिया यह cancel हो गया तो delta h हो जाएगा delta h 1 plus delta h 2 that is delta h जो मिल जाएगा वो कितना मिल जाएगा 390 आपको भी से करना है यहां अगर यहां पर क्या होता तीन एलेक्ट्रोन एड़ करते तो डेल्ट एज क्या होता है डेल्ट एज 1 प्लस डेल्ट एज 2 प्लस डेल्ट ह 3 हो जाता राइट नेक्स्ट ए बच्चों यहां पर electron gain enthalpy of chlorine is 349 kJ per mol how much energy is required to convert 3.55 gram of chlorine to 2Cl minus अब देखें क्या है जो electron gain enthalpy given है आपको chlorine की 349 kJ per mol है मतलब एक mol chlorine को chlorine है में convert करने के लिए energy कितनी release हो रही अब एक जो मोल होता है chlorine उसमें वो कितना gram होता है 35.5 ग्राम इसके थाटी 5.545 gram of chlorine को chlorine आयन में convert करने के लिए energy release हो रही है तो 3.55 के लिए कितनी energy release होगी that is very simple 34.9 kJ per mol ठीक है ना this is the right answer बच्चों तो यहां पर वही है 35.5 के लिए कितना चे 349 तो 3.55 के लिए कितना चीए होगा 34.9 किलो जूल पर mol राइट यहां पर दिखनी रहा है इस नंबर आ गया है तो आप आंसर रिख लिए गा 34.5 सॉरी 34.9 किलो जूल पर मोल करें बच्चों एक तो आया होप आपको दोनों कुशन क्लियर होंगे नहीं आई अब डिसकस करते हैं स्टूडेंट क्या अफेक्टर एफेक्टिंग एलेक्ट्रॉन गेंड एंध्य राइट एलेक्ट्रॉन गेंडल भी किसकी सीज़ों पर डिपेंड करेंगे राइट तो सबसे पहले बच्चों क्या है साइस की बात करें अगर हम तो एक एटम अगर हैं यह देगें 10 ग smoking होगा जिसका साइस च्छोटा होगा क्यों कि उनके बीच का डिस्टन्स कम यह तो फोर्स आप अट्रेक्शन क्येंड होगी था और takes Kir MCD on 색깔 कि और स्क्वेर तो जितना आरकम होगा तो फोर्स अबट्रेक्षिन जिज्यादा होगा ऑल्स आवच्प सबunkt्रक्षन कि रिलीज उ harई यह एक्ट्र में क्या होगा एक्ट्रॉन हम आपर है कि यहां पर हम हम यहां पर कहें कि इसमें इसका Z1 है इफटीव नूक्रिटा इसका Z2 है अगर Z1 क्या है ज्यादा है कि से Z2 से अब electron affinity किसकी ज्यादा होगी कौन electron जल्दी accept करेगा वह क्या होगा ज्याद इसका ज्यादा है फर्स्ट वाले का ज्यादा इसका मतलब समें नंबर प्रोटन ज्यादा है तो यहां पर देख सकते हैं मैंने भी बताया था फोर्स अब ट्रक्स निटा की वन इंटू क्यू टू तो क्या होगा इसका यह क्या है क्यू टू ए तो जिसमें जतने ज़्यादा नंबर और प्रोटॉन होंगे या इफेक्टिव न्यूक्लियर जितना ज़्यादा होगा उसक क्या हुआ थारड पॉइंट क्या बचो मैंने आपको बताया था इसका मतलब क्या होगा वहाँ पे उस-केस में क्या होगा देखिए लिट सबोज मैं नहीं पर क्या कर लिए इसका मतलब अब क्या होगा यह इस पर कोई affinity in electron accept करने की इसका मतला अगर हम neon को electron देना भी चाहेंगे तो हमें जबर्दस्ति एलक्ट्रों देना पड़ेगा मतला हमें कुछ energy देनी पड़ेगी तो अगर हम energy देंगे तो delta's का sign क्या हो जाएगा positive हो जाएगा तो electron gain enthalpy क्या होगा positive होगा अग अगर electron gain enthalpy positive होगा तो electron affinity क्या हो जाएगा बच्चों या तो zero बोलेंगे या क्या बोलेंगे negative हो जाएगा तो जिस भी element का stable configuration होगा that is half filled हो completely filled होगा उसका उस वो क्या करेगा उस पर tendency new electron को accept करने की means हमें उसको electron को forcefully देना पड़ेगा forcefully देने के लिए we have to supply some या add some energy into it तो delta का sign क्या हो जाएगा positive मतब प्रोसेस क्या हो जाएगा endothermic क्या हो जाएगा endothermic और अगर delta positive हो गया तो definitely electron affinity को या तुम zero बोलते हैं या क्या बोलते हैं negative कहते हैं तो यहां पर वही mentioned है half filled and completely filled are stable configuration so they are reluctant to accept an electron so its electron if electron is added to an element having half filled or completely filled we have we have to यहां पर आगे mention कर लेंगे we have to give some energy right हमें क्या करना पड़ेगा give some energy हमें कुछ energy give some energy लिख लिजेगा energy देने पड़े हमें राइट करेक्ट बच्चों तो यहां पर लिख लिख लेगा टू तो इफ अलेक्रों is added to an element having half filled or completely filled we we will have we are we will have या we we have to provide या give some energy अगर energy प्रोवाइट करेंगे तो इस लिख क्या होगा डेल्टाइच इजी का साइन पॉस्टी वह या एलेक्त्रों के इने लेक्तान इफिनिटी का हो जाएगा जीरो या नेगेटी हो जाएगा राइट यह सीधे सेंटेंस ऐसी ही है तो इस एक्टान इस एरेट टो एन क्या होता है 1s2 जैसे बेरिलियम हो गया मेंगनीशिम हो गया उनका ns2 configuration होता है completely filled है फिर ग्रूप 10 होता है स्वारी group ग्रूप क्या होता है 12 होता है जिसमें क्या होता है cadmium ccadmium oh Mercury that is 3D104810 और 5D10 तो d10 है तो completely filled है फिर आता group 15 that is nitrogen family उसमें p3 होता हाफ फिल्ट कॉन्फिग्रेशन है फिर गुरूप 18 देज एन पी 6 वह कंप्लीट्री फिल्ट कॉन्फिग्रेशन है तो इन सब का जो डेल्टा कि तो इससे प्याइट प्रिट्ट करुळणि एपक्राइब्स क्यूंप अब सुचिए कि अगर किसी आटम का च Von तो उस पर क्षैंड टूर्ट चाहलता ओगा प्रस्ट होगा तो ऑब्यब्य से जदा होगा कि सक्रीणिक पुर है तो अलेक्टरोन और न्यूकेस के में क्या होगा फोर्स अफसिंट समयदा होगा, तो और स्क्रीणिंग आप चानते हैं चाह कि ख będę की और ऑफ दिशकिस करते हैं बच्चो क्रेंड राइट करना है तो always two right right left to right का मतलब क्या हुआ हमें क्या मुझ करना लेफ तु राइट का मतलब या एक्रोस डंट ब संस्कार्ण जाना ऑद '' अक्रोस पुरिष्डिक जब जाते हैं तो जट इफक्टीव क्या करता इंक्रीज करता है तो हमारा क्या होगा एलेक्ट्र Glue E प्रट्र ONG Q?", क्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा डिक्रीज करेh, इल्डाउन दगूर्प यह डिक्रीज न्हें गरता है decrease करता है due to increase in size यहाँ पर मैंने एक important point लिखा वच्छो यह जो बैं बोल रहा हूं along the period की बत कर रहा हूं कि increase करेगा electron की enthalpy this is not applicable for d block element इसको याद रखना है अब ऐसा बताईए जैसे अगर हम क्या कह रहे हैं अगर हम left to right move कर रहे हैं बच्छो घञास हो गाउने अफ क्या होगा n हाए원 ऑग्या को इसका मतलब क्या होगा more energy release हो ही होगी जितना एजी लिक्टरोन एक्षण होगा उतना जादा energy release होगी इसका मतला क्यों होगा जब तो आप left to right move करते हैं तो delta heg electron gain enthalpy की more negative value मिलती जाएगी negative value बढ़ती चली जाएगी जैसे minus 20 minus 40 minus 60 and so on ठीक है न यही जब आप down the group move करेंगे तो tendency electron affinity क्या होगा तूवर्स affection towards electron क्या हो कम हो जाएगा इसका मतलब जो value होगी वो more negative नहीं मिलेगी वो less negative मिलती चली जाएगी जैसे पहली value होगी minus 100 तो उसके जो नीचे वाला होगा उसका minus 70 हो सकता है और उसके नीचे वाले का minus 50 हो सकता है and so on ठीक है तो यहाँ पर दोनों यही point लिखा हुआ है electron gain enthalpy will become more negative along the period जब हम मूव करेंगे तो more negative value मिलेगी और electron gain enthalpy become less more negative less negative when we move from move down the group that is top to bottom correct तो बच्चों आपको यह दोनों point clear हुए होंगे राइट कि यह क्या-क्या चीज़ है राइट ठीक है आए बचो कोशन डिसकस करते हैं तो compare कर रहे है हम electron gain enthalpy first जो है पहले हम first period का electron gain enthalpy को relate कर रहे हैं first period में hydrogen और क्या आता है helium hydrogen होता है student 1s1 और helium होता है 1s2 helium का configuration क्या stable है completely filled है इसका मतलब क्या होगा यह electron accept करने कि इसकी टेंडेंसि नहीं होगी यह affinity towards electron नहीं होगी affection right so this means इसका जो electron gain enthalpy होगा वो क्या हो जाएगा हमें energy देनी पड़ेगी तो वह क्या हो जाएगा positive electron affinity क्या हो जाएगा या तो वह negative होगा या क्या होगा जेरौ होगा बट इसका जो एलक्ट्रॉन गाइन तेल्पी यह जाएगा नेगरेटीव हो जाएगा नेगरेटीव हो जाएगा तो यहां देख सकते हैं यहां पर होगा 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 नेगेटिव और यह क्या होगा पॉजिटीव होगा हीलियम का क्योंकि वन स्टेबल कॉन्फिग्रेशन और यहां पर मैंने लेक्ट्रों एफेनिटी को गंपेर किया हुआ है यह क्या हो तक आप इसमें second period अभी हमने देखा था second period और 15 period और 18 period इन सभी का क्या था element का क्या होगा या तो electron gain enthalpy की बात करें तो वो positive होगा और electron affinity की बात करें या तो negative बोलेंगे या क्या बोलेंगे जीरो बोलेंगे तो अगर आपको इनको order arrange करने को आएगा तो कैसे करना है आपको जिसकी वेल्यू जितनी ज़्यादा positive हो आएगी electron gain enthalpy की किसकी वेल्यू positive होगी electron gain enthalpy की this means it has no affection towards an electron हमको extra energy देनी पढ़ रही बाहर से to add some electron उनको आप सबसे पहले रखेंगे अगर increasing order में arrange कर रहें तो उनकी वेल्यू क्या होगी सबसे कम मानी जाएगी ठीक है और जितना ज्यादा more negative होगा वह क्या होगा उसकी वेल्यू उतनी ज्यादा मानी जाएगी उसकी position आप वहाँ पे सबसे ज्यादा पर रखेंगे increasing order में तो वह increasing order में करेंगे तो सबसे लास्ट में वह element आएगा जिसकी electron गेन एंथल्पी सबस्यादा negative होगी और सबसे फर्स्ट पोजिशन उसकी आएगी जिसकी electron गेन एंथल्पी की वैल्यू सबसे ज्यादा positive है तो आएए देखते हैं तो लीथियम बेरिलियम बोरॉन कार्बन आइटोजन फ्लॉरी ऑक्सिजन फ्लॉरीन और नियॉन सब्सक्राइब तो यह याद रखना है you have to remember this order जो मैंने यह पर लिखा हुआ है अब देखें यहां पर द्यान से positive वाली बात करें तो ग्रूप 2 में बेरिलियम आ गया ग्रूप 15 में नाइट्रोजन आ गया ग्रूप 18 में क्या गया उच्छो नियॉन यह यह और यह तो देखें सबस्दा positive value कि इसकी नियॉन की है 116 तो यह सबसे first position लेगा मैंने पहली बहुत था सबसे पहली increasing order में जिसको सबसे पहली position assign करेंगे नियॉन उसके बाद जो सबसे कम positive होगा वो क्या है बेरिलियम तो second बेरियलियम उसके बाद less positive तो क्या होगा नियॉन स्वरी नियॉन कर रहा हूं नाइट्रोजन तो यह first three होगे यहां पर mention भी है सबी की क्या positive value है right because they have stable configuration अब इसके बाद जो है वो क्या होगा negative value है अब मैंने क्या गाता जिसकी value जतनी ज्यादा क्या है कि more negative होगी वो सबसे last में रखेंगे तो फ्लोरीन सबसे सबसे नेगेटिव से last में फिर oxygen की फिर carbon की फिर लीथियम की फिर किसकी बोरॉन की right clear right तो और याद रखेंगे वच्छों यही same position यही same क्या रहेगा right same trend किसके लिए रहेगा same trend क्या होगा third period का भी रहेगा right जैसे यहां neon है तो third period की बात करें तो neon के जएगे क्या होगा आरगन होगा यहां fluorine है तो वहाँ क्या होगा chlorine होगा right oxygen के नीचे क्या होगा होगा right तो same order यह same trend will be followed by third period also right अभी यहां पर important है बच्छों इसके पर काफी question आता है यह point बहुत ही important है very very important तो इसको ध्यान रखिएगा right आई इसको discuss करते हैं क्या क्या रहे हैं यहां पर electron gain enthalpy यह electron affinity of second period element is less than third period element यह बहुत important point है हमने क्या बता है जब हम down the group जाते हैं तो हमारा size बढ़ता है तो electron gain enthalpy क्या होगा less negative हो जाएगा right लेकिन ऐसा नहीं होता है यहां पर एक exception मानिए इसको right कि जो third period होता है उसकी electron gain enthalpy more negative होती है as compared to कि इसके second period element से तो यहां पर यहीं लिखा हुआ है second period में देखे क्या है carbon nitrogen oxygen fluorine और third period में silicon phosphorous sulfur and chlorine तो silicon की ज्यादा होगी carbon से अपने group elements से phosphorus की ज्यादा होगी nitrogen से sulfur की ज्यादा होगी oxygen से chlorine की ज्यादा क्यों होगी किसे fluorine से correct राइट अब ऐसा है क्यों तो इसको समझते हैं अब चुल let's suppose carbon की बात करें तो carbon का configuration होता है अगर हम last की बात करें तो यहां क्या होता है टूपी टू राइट और अगर किसकी बात करें nitrogen के नीचे क्या आता है silicon तो इसमें कितना होगा थ्री पी टू होगा तो अगर आप देखें यहां पर जो वैल जो अशेल है number of शेल क्या है सेकेंड है और यहां पर नंबर अफ शेल कितना है त्री तो carbon में क्या है जो दो ही शेल है और जब हम silicon पहुँचे तो number of शेल कितने होगे त्री होगे इसका मतलब क्या जो carbon का size चोटा है और silicon का size क्या है बड़ा है और दोनों में दो-दो electron है last में अब क्या होगा जब electron add करने जाएंगे तो यहां size चोटा है carbon का तेक उसकी वज़े से क्या होगा इन electrons के बीच में क्या हो जाएगा रइपल्सन जादा हो जाएगा अब रइपल्सन जादा होगा इसका मतलब क्या होगा है electron को वह easily accept नहीं कर रहा होगा मतलब affinity towards electron क्या होगी थोड़ी कम होगी तोड़ी कम होगी क्योंकि उनका size चोटा है जोगि सेकंड और नेगेटीव होगी लेकिन जैसे ही आप सिलिकॉन में आएंगे तो आप यह जो ला जो एलेक्ट्रॉन है वो थाड़ सेल में एड़ हो रहा होगा इसका मतलब क्या होगा स्काइस थोड़ा बढ़ा हो गया एलेक्ट्रों के बीच का रिपल्सन कम हो जाएगा तो एफिनिट क्यर्च को स्बसे इंठल्पी कि किस ऐलेमन्ट का सबसे हाइस्ट अलेक्ट्रॉन गेनथल्पी जाधा होती है मतलब कि कि ऐसे कि बो günकी सबसे अलेक्ट्रॉन की सब चयादा नेगेटीव वadow आईगी यह इसकि सब चयादा होगी तो आंसर क्या होगा क्लोरीन कि यह मूंस्ट अलक्टॉन सब्से जब्से जदा क्या होती है अलेक्टॉन बात कर रहा हूं यह एलेक्टॉन अेफिनिटी चेक्षेट całरी क्लोरीन की क्योंकि हो होगा हमने बोलाता है क्या करता है बढ़ता है क्या करेगा इंक्रीज करेगा और डाउन दा गुरूप क्या करेगा डिक्रीज करेगा तो जो गुरूप 18 है उसकी तो हाई नहीं उसकी तो पाइफिनिटी नहीं है नाज जीरो के बराबर है तो बचा क्या है इसके बाद 17 गुरुप तो 17 गुरुप की मैक्सिम हो हो रहा होता है तो इसमें maximum amount of energy क्या होती है रिलीज होती है तो यहां भी बच्चों यही रीजन दे रखा है अगर आप देखें एलेक्ट्रों गेन अन्थल्पी ऑफ पी टू इस लेस देन लेस्ट नेगेटिव देन पी-3 बिकाज एड़ एलेक्ट्रों गोस्टू स्मॉलर ए 10 is equal to 3 energy level so the added electron occupies larger regional space region of space and less electron electron repulsion and the electron repulsion is much lesser कम होगा इसलिए क्या होता है electron gain enthalpy जो होता है वो chlorine का ज्यादा होता है किसे fluorine से ठीक है तो यहां पर लिखा भी है chlorine as maximum electron electron gain enthalpy in periodic table most negative लिखा भी है तो क्या होगा chlorine की ज्यादा fluorine की फिर bromine की फिर iodine की ऐसी sulphur की ज्यादा किससे ठीक है याद रखेंगा बच्छो यह group 16 है यह बहुत important है यहां पर आपको दिखनी रहा है बट ग्रूप 16 का आप लिख लीजेगा मैं बताना हूं sulphur फिर selurium फिर tellurium और फिर oxygen oxygen सबसे लास्ट में आता है बच्छों ध्यान रखेंगा बहुत important oxygen की due to its size उसकी electron gain enthalpy इतनी ज्यादा less negative value आती है कि वो सबसे नीचे ट्रेंड नीचे चला जाता है सबसे bottom में चला जाता है तो यह value आपको याद रखनी है यह trend बहुत important है जो मैंने भी बताए आपको किसका group 16 अब group 16 में तो सबसे कम किसका group 16 में oxygen का फिर्ट और सबस्यादा किसका होगा sulfur का आप ऐसा पूसकता है कि बताए जिसनी आप गुरूप 16 और गुरूप 17 को compare कर ले और पूछे इन दोनों में बताए कौन सबसे ज़्यादा कौन सबसे कम तो याद रखें गुरूप 17 का जो लास्ट एलिमेंट है that is iodine उसका भी electron gain enthalpy ज्यादा होता है किससे गुरूप 16 एलिमेंट के टॉप पर से मतलब iodine का ज्यादा हो किससे sulfur से भी ज्यादा होगा तो इसका मतलब क्या होगा इन सब से भी वह ज्यादा ही होगा तो यहाँ पी एही मेंशन है electron gain and electron affinity of group 17 is greater than group 16 एलिमेंट तो अगर कोश्चन आता arrange the following in increasing order of electron affinity that is phosphorus, sulfur, chlorine और fluorine तो अब देखें group 15 ग्रूप हो गया हमार पास 15 भी है और 16 भी है और 17 भी है अब 17 में क्या है fluorine और chlorine है तो chlorine की ज़्यादा सबसे ज़्यादा तो chlorine सबसे पहले आगया अब क्या आगया fluorine बाकि सब क्या एक इप की रटक है आप देखें यहाँ पर तो क्या भी मैंने बोला था group 17 की ज़्यादा होती ग्रूप 16 से ग्रूप 16 ज़्यादा होगी तो डेफिनेटली ग्रूप 15 से भी ज़्यादा होगी तो सबसे ज़्यादा किस की होगी chlorine की फिर किस सबसे कम होती है या positive value आएगी तो फॉस्फर सबसे कम वेली होगी तब क्या होगा sulfur का then fluorine then chlorine right so this is the right answer नेक्स्ट कोशन है विच इस दा मोर स्टेबल राइट ल आई माइनस या बी इए माइनस यह जई यह का question है li- और be- तो configuration लिख लिजिए li- क्या होगा 1s222 हो जाएगा एक electron add हो जाएगा क्योंकि जो li होता है वह वह 1s222s1 होता है बट एक electron जाएगा तो 1s222 हो जाएगा अब बेरिलियम तो पहले 1s222 तो था लेस्ट इस टेबल राइट तो लाई माइनस बी माइनस बी माइनस और सी माइनस राइट अब देखें यह पे लाई माइनस क्या हो था लाई माइनस टेबल हो गया 1s222 भी माइनस पहले हिसे ही भी पोरॉन क्या था वानेस टू पास के 1 एश टू, टु, टू एस, टू, टू, 2P कितना वन ता एक अलेक्टरण एड़ हो गया, तो 2P2 हो गया ज्यादा छुछ फरक्त नही पड़ा compete तो कार्बन की बात करा jogo क्या था फ़हले था 1s2 ये ने सबसेट हैं अन्स्टेबल, टीक हों सबसे लीस्ट डिया है ,ति सबसे सबसे ईन्स बोक्या है ट्रस बोल्ट वांटब्द्र सब्लेक्द्श करेंगे एक ट्राइब तो यको ट्रॉट्पी नियो सभी प्रोबगरर यह तो और स्थट्रौन निकाला थो सब्लाई करने क्या होता है? we have to provide some energy लेकिन जब क्या होगा अगर electron gain enthalpy की बात करेंगे तो यहां पर क्या होगा जितनी amount of energy क्या होए थी, ज़रा हमने एक electronic को निकाला तो हमने कुछ energy देनी पड़ी, वही same amount of energy क्या होगा, जब हम electron add करेंगे, तो उतनी क्या होती है रिलीज होगी रिलीज होगी मैं रिपीट कर रहा हूं था आपने किसी ऐलेक्ट्रोन को नघालने के लिए फाइफ जूलN volt अगर वही अलेक्टोन आपको अड़ करते है तो उतनी एनेःब बस एख पॉसितिव हो गया और एलेक्ट्राउट इन इन केया हो गया इसका रिवर्स हो गया क्योंकि एन निम संतर्ट आईड खो गा तो यह जायना रम इसकी वैल्यू कितने हो जाएगा माइनस 5.1 एलंग्ट्राउन ant लास्ट कोशन है बच्चों, क्या है, n0 by 2 atom of x converts to x plus by e1 energy, और n0 by 2 of x gets converts to x minus by e2 energy, calculate आहने से energy and electron affinity, तो इसको ध्यान से देखिए, क्या कहरें, एक x atom है, ठीक है न, उसको x plus convert करने में, तो x plus का मतला भी एक electron निकालना पड़ेगा, तो एक electron है निकाल दिया, तो यहाँ पे जो energy हो होगी, वो क्या होगी, आयने से energy कहलाई जाई, और अगर हम क्या कर रहें, x minus बना रहे हैं, तो इसका मतलब एक electron add कर रहे हैं, तो x minus बनेगा, तो यहाँ पे क्या कहलाएगा, electron gain enthalpy कहलाई जाएगा, energy, अब देखिए क्या है, तब जब हम एक यहाँ पे, एक atom को, जब हम, एक x atom को x plus में convert करते हैं, ठीक है, तो even energy release हो रही है, कितनी energy release हो रही है, even, क्योंकि यह per atom given होगा, यह per atom given हो गया, per mole given होता है, तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है, कि n naught by 2 atom of x is converted into x plus by even energy, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, कि हम इस question में क्या given है, कि आपने n naught by 2 क्या है, x atom लिए होएं, और x plus में convert कर दिया, energy कितनी होई, even, तो n naught by 2 के लिए कितना होई, energy होई, even, और अभी मैंने बोला था, आइने से energy होगा है, पर atom define करेंगे, तो अगर n naught by 2 atom के लिए even energy हो रहा है, तो एक atom के लिए कितना होगा, e naught into कितना 2 upon कितना n naught, तो ये क्या होजाएगा, ये आएने से energy होजाएगी, एक एटम के लिए, मतलब, n naught by 2 atom के आइने से energy given है, आपको एक atom के निकालनी है, तो क्या होजाएगा? e naught into 2 by n naught, सेम आपके पास क्या होजाएगा electron gain enthalpy, electron gain enthalpy, आपको n naught by 2 atom के कितनी गिए? x my e2, तो एक उटम की कितनी हो जाएगी एक एटम की कितनी हो जाएगी ईटू यहां पर एक आप यह तो एट can काई एटम को एक से एकस माइनस करने के लिए कितनी में इस गीन सब्सक्राइब बात करने की सब्सक्राइब कि एकर आटम के लिए कि लिए मत तो एनरजी तुछ आटम के को clear हुआ होगा कि what is electron affinity what is electron gain enthalpy clear है क्या होता है राइट दोनों में basic क्या difference था ठीक है factor affecting क्या होता है electron gain enthalpy के और उनके trend क्या थे राइट और exceptions क्या थे याद रखना है third period element का जो electron affinity होता है वो more negative होता है as compared to second period element chlorine is as maximum electron gain enthalpy a electron affinity in whole periodic table correct बच्चों ठीक है thank you